दोस्तों अगर आपने सड़सठवां बीपीएससी का पीटी एग्जाम दे दिया है और अब आपको मेंस की तैयारी करना है तो भैया कम समय में कैसे तैयारी करें उसी के बारे में आज बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन एक बात बता दूं, बहुत लोग ना पीटी का एग्जाम दे देते हैं, लेकिन भैया मेंस क्या है, मेंस का सिलेबस क्या है, पत्ते नहीं है। तो एक काम कीजिए, सबसे पहला काम सिलेबस। सिलेबस को देख लीजिए, समझ लीजिए, लिख लीजिए, ज्यादा काम आएगा। उसके बाद प्रीवियस क्वेश्चन, प्रीवियस क्वेश्चन का जो आपको किताब मिलता है वो उठा लीजिए दस साल का, और देखिए कि भैया आपके रेंज के अंदर है कि नहीं। कहने का मतलब किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कितना लिखना है, कैसे लिखना है, उन सारे सारे क्वेश्चनों को देखकर पता चल जाएगा। और एक फायदा पता क्या होता है, आपको ये पता चल जाता है कि भैया ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा बार पूछ रहा है, यानी उस पर ज्यादा फोकस करना है। ये क्वेश्चन बहुत कम पूछ रहा है, उस पर फोकस नहीं करना है। यानी सिलेबस इतना है और उस सिलेबस को छोटा करने में काम आता है कौन सा, प्रीवियस क्वेश्चन। उसके बाद कौन कौन सा बुक ले, ठीक, तो ये भी एक सवाल, बहुत बड़ा सवाल है भाई, कौन सा किताब उठाए कौन सा किताब ना उठाए। तो चलिए फिर पहले देखते हैं क्या सिलेबस। तो यहाँ सिलेबस क्या है, तो वही एक तो आपको एक पेपर होता है जो पहले ही दिन होता है, वो होता है हिंदी। लेकिन भैया ये बस पास मार्क है, मतलब पास कीजिए, सौ नंबर का होता है, तीस नंबर लाना जरूरी होता है। एक निबंध होता है, बहुत सारा मुहावरा होता है, तो तीस नंबर आप आसानी से ला सकते हैं। अगर निबंध अगर तैयारी कैसे होगा तो उसके लिए आप परीक्षा मंथन का एक किताब ले सकते हैं जो निबंध पर स्पेशल पे है, तो देख ले सकते हैं, वो ज़्यादा काम आ सकता है, ठीक है। और उसके बाद उसी का हिंदी का भी आता है, तो वो भी उठा लीजिए, वो भी आपके काम आ जाएगा। अब बात करते हैं कि उसी दिन एक और पेपर होता है, जिस दिन पहले दिन तो हिंदी होता है पहला शिफ्ट में, और दूसरे शिफ्ट में जीएस पेपर वन होता है, जीएस पेपर वन। अब यहाँ पे देखिए जीएस पेपर टू, उसके बाद क्या हो जाएगा, ऑप्शनल, है ना। तो अब बात करते हैं कि भैया देखिए ये 300 नंबर का होता है, ये भी 300 नंबर का होता है और ये भी 300 नंबर का होता है। और जो आप पीटी देते हैं वो तो पीटी का नंबर जुड़ता है नहीं, वो तो भाई मेंस तक पहुंचाने के लिए है। तो यहाँ एक गौर करने वाली बात है कि तीन तीन सौ, तीन सौ, नौ, नौ सौ हुआ और प्लस आपका इंटरव्यू हो गया 120 नंबर का, टोटल कितना हो गया तो 1020। अच्छा, एक इत्तेफाक की बात है, कितना आपके मेरिट बनाता है, तो इसका लगभग 50%, यानी लगभग अगर आप साढ़े पाँच सौ ले आते हैं, यानी 50% और साठ, साठ परसेंट के बीच वाला अगर आ जाता है तो भैया आप पास हैं, आप एग्जाम पास कर चुके हैं, अधिकारी बन सकते हैं। यानी 900 नंबर तो दिख रहा है, लेकिन अगर आप कम भी उठाते हैं, यानी 160, 170 नंबर भी उठा लेते हैं एक एक पेपर में, तो भी आप निकाल सकते हैं। चलिए उसके बारे में आगे बात करेंगे। अब बात करते हैं, ठीक है, जीएस पेपर वन क्या है। जीएस पेपर वन में तो देखिए यहां मेरा तीन खंडों में बांटा गया है, जीएस पेपर वन को भी तीन खंडों में। पहले खंड में क्या है तो वो हिस्ट्री है, यानी आधुनिक भारत। अच्छा, इसमें देखिए एनिशियंट भारत, मेडिवल भारत नहीं आता है, प्राचीन मतलब आधुनिक भारत का इतिहास और साथ में कल्चर यानी आर्ट एंड कल्चर।
और इसमें क्वेश्चन कितने होते हैं, तो छह क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसमें से तीन लिखना है, तीन। अच्छा, एक क्वेश्चन कितने नंबर का होता है, तो अड़तीस नंबर का होता है। टोटल मिलाकर इतिहास में दे देगा आपको कितना, एक सौ चौदह नंबर। तो बड़ा अच्छा है ना, छह में से तीन चुनिए, इसलिए बड़ा अच्छा है। उसके बाद यहां देखते हैं कि दूसरा होता है इंटरनेशनल रिलेशन या करंट अफेयर पूछ सकते हैं। करंट अफेयर जैसे बहुत बार पूछ चुका है, जैसे पिछले पैंसठवां में पूछा था, अमेजन के जंगल में आग लग गया, ले भी लिया, उन्हें आग लगल पूछ ले है। उसके बाद कोरोना से क्या आर्थिक प्रॉब्लम हुआ, ये सब पूछा था, ये पिछले वर्ष शिक्षा नीति भी पूछा था। तो ऐसे ही है जो करंट जो अभी हाल ही में जो मुद्दा देख चल रहा है उसको जरूर देखिए, जैसे रूस यूक्रेन का मामला, चाइना विस्तार, या भारत चीन का रिलेशन, भारत भूटान का रिलेशन, नेपाल, यही सब रिलेशन जो होता है वो भी जरूर देख लीजिएगा। और जो करंटली मुद्दा चल रहा है, जैसे कि डॉलर के मुकाबले जो रुपया बहुत कमजोर हुआ है, वो आप ये मुद्दा भी अच्छा खासा है, तो इन मुद्दों को जरूर सरसरी निगाह से देख लीजिए, लिखिए जरूर। उसके बाद इसमें भी देखिएगा, इसमें पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तीन क्वेश्चन लिखने हैं, और इसमें भी अड़तीस नंबर का होता है, यानी पांच में से तीन लिखना है। और तीसरा जो होता है ना, डीआई होता है, जैसे एक चार्ट दे देता है, अगर बैंकिंग का तैयारी किए हो तो आप देखा होगा, चार्ट दे देता है कौन से वर्ष में कौन सा फसल का उत्पादन अधिक होता है, तो लगभग मैथ का टच आ जाता है इसमें, परसेंटेज या एवरेज, लॉस प्रॉफिट, ये जानना बहुत जरूरी है। अगर ये जरूर पढ़ के जाइए, पीटी में भी आपको काम आने वाला है। तो यहाँ पर इससे ज्यादा नंबर लोग उठाते हैं। अब देखिए इसमें चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें से दो का ही जवाब देना है, लेकिन ना इसमें जो एक क्वेश्चन होता है वो छत्तीस नंबर का होता है, तो भाई दो होता है तो ये कितना हो गया, लगभग बहत्तर, बहत्तर नंबर का ये रहता है, है ना। तो यहाँ पे एक चीज देख लीजिए, जीएस पेपर में लगभग टोटल कितने क्वेश्चन पूछे गए, एक तो छह, पांच और चार, टोटल कितने हो गए पंद्रह क्वेश्चन। लेकिन जितना आसान ये दिखता है उतना आसान ये नहीं है, जीएस पेपर टू नहीं है। कारण क्या है, जरा इसको भी देख लेते हैं। देखिए जीएस पेपर टू में पहला जो होता है पॉलिटिकल साइंस, राजनीति से, दूसरा जो होता है इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी, उसके बाद यहां पे देखिए साइंस टेक। अब प्रॉब्लम क्या है कि जितना इसमें मतलब पंद्रह पूछता है, लेकिन इस तीन खंडों में चार चार क्वेश्चन पूछ, पूछते हैं, यानी चार चार क्वेश्चन टोटल कितने हो गए बारह। अब यहाँ पे इसमें से तीन क्वेश्चन लिखना है, इसमें से तीन क्वेश्चन लिखना है और इसमें से दो क्वेश्चन लिखना है, तो यहाँ पे चॉइस थोड़ा कम मिल पा रहा है। अब पॉलिटिकल साइंस में जैसे ज्यादा से ज्यादा कहाँ पूछता है क्वेश्चन, आप देखे होंगे मूल अधिकार, नीति निर्देशक, राज्यपाल की भूमिका, साथ में निर्वाचन आयोग, चुनाव में जाति, जाति का मतलब वो, या कुछ करंट मुद्दा जो है वो सब भी पूछ सकता है।
जाति पे आधारित जो चुनाव होता है, और करंट मुद्दा ज़्यादा पूछता है, तो इसलिए करंट का टच इसमें ज़्यादा मिलता है। अब यहाँ बात करते हैं इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी। बहुत से लोग कहेंगे ले बिलैया, इकोनॉमिक्सो ना समझ में आता है, ज्योग्राफी ना समझ में आता है। इकोनॉमिक्स का सिलेबस कितना बड़ा है, ज्योग्राफी का सिलेबस कितना बड़ा है, तो भाई इसीलिए तो कहा जाता है कि प्रीवियस क्वेश्चन जरूर देखा कीजिए। देखिए इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी अगर पूरा मिला दिया जाए तो बहुत सारे लेसन हो जाएंगे, लेकिन इसमें से मुश्किल से आपको कम से कम छः या सात लेसन जरूर देखने होंगे, जैसे जनसंख्या, कृषि, आर्थिक नियोजन, योजना आयोग, बेरोजगारी, निर्धनता, ये टॉपिक जरूर देख के जाइए, क्योंकि क्वेश्चन यहीं से ज्यादा आता है। और कुछ करंट अगर योजना आ गए तो उनके डाटा को जरूर देखा कीजिए, जैसे मनरेगा, प्रधानमंत्री योजना योजना जो आता है वो जरूर देखा कीजिए। अब साइंस टेक की बात करें तो साइंस टेक क्या मतलब, जैसे पर्यावरण में कैसे कौन सा वैज्ञानिक विधि लगे कि जो पर्यावरण सुधर सके, कौन सा वैज्ञानिक विधि लगे हो जैसे आपका बाढ़ का नियंत्रण किया जा सके, कृषि में उन्नति किया जा सके, या चंद्रयान ये जो सब रिसर्च होता है वो सब, तो वो साइंस टेक में क्वेश्चन आते हैं, तो उसको अभी आप देख सकते हैं। तो ये आपका सिलेबस हुआ। अब बात करते हैं कि सर जी ऑप्शनल कौन सा ले, तो देखिए मोस्टली लोग हिस्ट्री लेते हैं। हिस्ट्री क्यों लेते हैं, इसके पीछे भी रीजन है। अगर हिस्ट्री लेते हैं तो जरूरी नहीं है कि आपका 200 नंबर आ जाए, कम से कम 175 आ जाता है। और कोई मैथ ले लेता है तो मैथ में तो भाई 300 नंबर भी उठा सकता है या 290 भी उठा सकता है, लेकिन भैया मैथ में जीरो भी हो सकता है। अगर आपका गलत गलत हुआ तो सीधे जीरो, और नहीं तो स्कोर बहुत हाई। तो यहाँ आप पहले देख लीजिए आपकी कौ-, कौन सा सब्जेक्ट आपको ज़्यादा अच्छा लगता है। जैसे मुझे इतिहास अच्छा लगता है, इतिहास लेना भी एक फायदेमंद क्या हो जाता है कि अगर पीटी जब आप देते हैं तो 30 नंबर उसमें, जीएस पेपर 1 में 114 नंबर ये, और फिर ऑप्शनल में आपका 300 नंबर ये, तो भाई पढ़ना तो है ही है। तो, तो इतना बड़ा एक सेक्टर है, तो इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग इतिहास लेते हैं, जो बहुत ज़्यादा काम आ जाता है। ठीक, तो इसका भी आप प्रीवियस क्वेश्चन ले लीजिए। अब बुक कौन सा ले, तो यहाँ पे एक बात कर लेते हैं, एक दृष्टि का आता है वो ज़्यादा अच्छा है, उसको ले लीजिए। वो इसको इसलिए लीजिए ना कि क्वेश्चन को समझ सके, जैसे असहयोग आंदोलन या आर्थिक नियोजन को बड़ा विस्तार से दिया हुआ है, उसको समझने के लिए वो हो सकता है, लेकिन इस ये आपके लिए ज़्यादा काम आएगा। और फिर ना हम हमेशा कहेंगे प्रीवियस क्वेश्चन वाला, प्रीवियस क्वेश्चन लेने से फायदा क्या है पता है, जैसे उसमें ये पूछता है, जैसे मान लेते हैं कि अठारह सौ सत्तावन कि कारण और परिणाम बताएं, तो भाई क्वेश्चन पूछा है कारण बताना है और परिणाम बताना है, तो हम फालतू का तो बताएंगे नहीं, वो लिखा लिखा रहता है कि भाई कारण ये थे, परिणाम ये है, और निष्कर्ष निकाल देता है। लेकिन उसी में क्वेश्चन घुमा देता है कि अठारह सौ सत्तावन में बिहार का योगदान बताइए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बिहार का योगदान क्या है, तो भैया अठारह सौ सत्तावन बताएंगे, अब ये कारण तो ना बतावेंगे, उसमें बिहार की भूमिका क्या है वो बतावेंगे। उसके बाद इसमें से एक और क्वेश्चन इसी पूछ देता है कि अठारह सौ सत्तावन में वीर कुंवर सिंह की भूमिका क्या है, तब वो क्या उसमें कारण कैसे कैसे हुआ ये तो नहीं बतावेंगे, उसमें अठारह सौ सत्तावन बताएंगे, लेकिन अठारह सौ सत्तावन में जो वीर कुंवर सिंह की जो भूमिका है उसके बारे में लिखेंगे, यानी क्वेश्चन कैसा पूछता है और कैसे लिखना है वो ये आपको बताता है, है ना। करंट अफेयर का अगर बात करें तो करंट अफेयर भाई परीक्षा मंथन ज़्यादा अच्छा है। प्रतियोगिता दर्पण आप ले लीजिए, प्रतियोगिता दर्पण में जो संपादकीय लिखा रहता है पीछे में करीबन तीन चार टॉपिक पे लिखा रहता है, जो करंट भी रहता है और थोड़ा ट्रेडिशनल भी रहता है, तो उन करंट मुद्दा को उठा लीजिए और उनको लिखा कीजिए। खासकर इंटरनेट का भी सहारा ले सकते हैं आप। पहले कल्पना कीजिए कि हमें कौन कौन सा मुद्दा भी हॉट मुद्दा चल रहा था अभी छः सात महीने के अंदर में, उस हॉट मुद्दे को एक पूरा एक कॉपी पे लिखिए और उसके बाद सर्वे कीजिए और उसके बाद उसको बारी बारी से लिखिए। जैसा भी मैंने कहा कि भाई करंट अफेयर से ही ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं, तो इस तरह से आप कर सकते हैं तैयारी। अब बात करें कि आपको करना क्या चाहिए, तो भाई प्रतिदिन प्रतिदिन जीएस पेपर वन से, जीएस पेपर टू से और ऑप्शनल से एक क्वेश्चन जरूर लिखा कीजिए। लिखने से आपको फायदा ये होता है कि शुरू से एक सप्ताह जब आप लिखते हैं ना, तो एक सप्ताह जब आप लिखते हैं तो उसमें ज्यादा क्वेश्चन मतलब शुरू में हाथ चलता नहीं है, क्योंकि आपको स्पीड भी बढ़ाना है, क्योंकि तीन घंटे के अंदर आठ आठ क्वेश्चन लिखना है। तो यहाँ पर ध्यान देना है कि तीन क्वेश्चन आप डेली लिखिए और उसके अगले दिन वो जो तीन क्वेश्चन लिखे हुए हैं उसका रिवीजन कीजिए और फिर उस दिन भी आपको तीन क्वेश्चन लिखने होते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर तीस दिन लगातार तीन क्वेश्चन लिखते हैं, छटपटाहट होना चाहिए, पूरा पूरा सीरीज बनाना चाहिए। अगर लगातार तीन क्वेश्चन लिखते हैं तो तीस दिन के अंदर कितने क्वेश्चन लिख लिए आप? नब्बे क्वेश्चन, नब्बे क्वेश्चन, और नब्बे क्वेश्चन का आपने रिवीजन भी कर लिया, ठीक। अब उसके बाद अगले महीना से थोड़ा सा क्वांटिटी बढ़ा दीजिए, पांच कर दीजिए, छह कर दीजिए, ऐसे कीजिएगा तो भाई साठ दिन में लगभग लगभग आप अगर ऐसे ही अगर तीन तीन भी लिखते हैं तब भी आप देखिए लगभग 200 क्वेश्चन लिख लेते हैं आप। और 200 क्वेश्चन अगर लिख लेते हैं तो आपकी स्पीड की क्षमता भी, मतलब लिखने की क्षमता भी बढ़ जाएगी और जो कॉमन एरर होता है वो भी धीरे धीरे सुधर जाएगा। और एक चीज और भी है, आप किस पे लिखिएगा तो एक व्हाइट पेज होता है जिस पे लाइनिंग वाला नहीं, हिंदी जो लाइनिंग वाला पेज होता है वो नहीं, व्हाइट पेज पे लिखा कि आदत डालिएगा सीधा लिखने का, उस पर राइटिंग बनाने का। दूसरा बात, जब आप क्वेश्चन लिखते हैं तो बहुत सारे राइटरों का स्टेटमेंट होता है, तो क्वेश्चनों में स्टेटमेंट को डालना बहुत फायदेमंद होता है, वो आप उपयोग जरूर कीजिएगा। क्वेश्चन जब आप लिख लेते हैं फिर उसके बाद उसका मंथन कीजिए कैसे कैसे हम उसको डायग्राम बना सके, क्योंकि इसमें कोई क्लियर नहीं है कि भैया कितने शब्दों में लिखना है, आपको चार से पांच शब्दों में लिखना है, चार से पांच पेजों में लिखना है। तो अब आपको क्या करना होगा कि उसमें डायग्राम इसलिए बनाइए कि थोड़ा सा पेज को भी भरा जा सके, थोड़ा खूबसूरत भी लगे, और खूबसूरत लगने के बाद लोगों को समझ में ये आए कि ये जो आदमी लिखा है वो अपने हिसाब से लिखा है, यानी कहीं से नकल नहीं किया है, अपना डायग्राम बनाया है, अपना तरीका अपनाया है। तो एग्जाम लेने वाला ये भी चेक तो करता है कि भाई आपका वहां टच है कि नहीं है, ठीक है। तो ये आप कर सकते हैं। तो चलिए फिर आगे वाले लगातार कंटिन्यू इस तरह का वीडियो बनाते रहूंगा मैं। अच्छा लगे तो जरूर कमेंट कीजिएगा और फिर अभी लेकर आ रहा हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो। मिलते हैं, जय हिंद।